हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स बांकेलाल और SUNHARI MRIG। भविष्य से चला आया था वो शैतान डाकू वर्तमान में, और सामना होने वाला था उसका यहाँ शैतान बांकेलाल से। भविष्य के शस्त्रास्त्र का सामना तू नहीं कर पाएगा बांकेलाल। ये शस्त्रास्त्र तो आग उगलता है, अब आ गई बाकी तेरी मौत। नगर के बाहर उस चट्टानी क्षेत्र में डाकू सरदार डरपोक सिंह अपने साथी डाकुओं के साथ, हा हा हा, आज हम लूटेंगे दीनापुर गांव को, क्योंकि दीनापुर वासी आज गए हैं मेला देखने। और तभी ई चूहा भगाओ इसे, मारो कुछ ही क्षणों में। सरदार ये रही चूहे की लाश। वाह, अब तुम, अब हम चलेंगे दीनापुर गांव। हा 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 हा। और तभी थाय कड़ा थाय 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 तड़ाक। कौन है भाई वो सूरमा जिसने सामने आए बिना ही हमारी तलवारें काट डाली? प्रकट हुआ वह अजूबा। मैं हूं डाकू भयंकर सिंह। नए जमाने यानी भविष्य से पुराने जमाने यानी तुम्हारे वर्तमान में आया हूं। मकसद है डाकूगिरी। तुम्हारे वर्तमान में डाके डाल डाल कर खूब धन एकत्रित करूंगा और फिर वापस लौट जाऊंगा अपने वर्तमान में यानी तुम्हारे भविष्य में। हा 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 हा। और अब तुम्हारा सरदार मैं हूं। किसी को कोई ऐतराज हो तो वो सामने आ जाए। हाँ जी हाँ, बहुत जबरदस्त ऐतराज है मुझे। एक म्यान में दो तलवारें नहीं रह सकती। इस प्रकार ना तो मुझे तुम्हारे राज्य के सैनिक ही पकड़ पाएंगे और ना मेरे वर्तमान में मेरा कोई अपराध साबित होगा। वैसे मैं चाहूं तो इस पिस्तौल की सारी गोलियां तेरे सीने में झोंक कर तुझे शहीद कर दूं, लेकिन मैं तुझसे सिर्फ पंजा लड़ाऊंगा। अगर तू जीत गया तो मैं यहाँ से चला जाऊंगा। अगर मैं जीता तो तुम सब मुझे अपना नया सरदार मान लोगे। बोलो मंजूर? मंजूर। ठीक है, मैं तेरा पंजा तोड़ कर रख दूंगा। लेकिन कड़ाक आई, इसे नहीं पता कि मेरे मुखौटे में भयानक शक्ति बसी है। इस प्रकार सर्वप्रथम डाकू भयंकर सिंह के नेतृत्व में डाकुओं का वह दल पहुंचा पांडवपुरी में लूट मचाने। लूट लो पांडवपुरी को। हा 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 हा। सैनिक भी ना कर सके उसका सामना। हा हा हा। भविष्य के इस आग उगलने वाले अस्त्र स्टेन गन का तुम अपने तीर तलवारों से मुकाबला करने आए हो। हा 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 हा। याद रखो, डाकू भयंकर सिंह नाम है मेरा। और सरदार बहुत माल इकट्ठा कर लिया है, वाह, वापस चलो। और इस प्रकार कुछ ही दिनों में डाकू भयंकर सिंह का आतंक कई नगरों में फैलता चला गया।
प्यारे पाठक मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि विक्रम सिंह और उनका प्यारा बाकेलाल विशालगढ़ की खोज में दूर दूर द्वार द्वार देर देर तक भटक रहे हैं। इस आस में कि शीघ्र ही पहुँचेंगे वो अपने प्यारे विशालगढ़ की धरती पर। बागीलाल, मेरी दाई मूछ फड़कती है तो ये लक्षण मेरे लिए शुभ होता है। आपकी मूछ की फड़क में कितनी सच्चाई है ये शीघ्र ही पता चल जाएगा महाराज। और तभी महाराज अब आपकी मूछ का कौन सा सिरा फड़क रहा है? क्वाक क्वाक। बागीलाल अब तो मेरी बाई आँख फड़क रही है। मगर मेरा तो कुछ भी नहीं फड़क रहा। मेरे साथ बुरा होगा या भला? क्वाक क्वाक। फन्ने खां को आज भोजन के अधिक भोजन में अधिक दूर भोजन की खोज में अधिक दूर नहीं जाना पड़ा। हा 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 भोजन खुद ब खुद चलकर आ गया। बाकेलाल। हाँ हाँ और और फड़का ले अपनी दाई मूछ। तीव्र रफ्तार से उड़ता चला गया वह दैत्य पक्षी फन्ने खां। बागीलाल इस दैत्य पक्षी की पकड़ से छूटने के लिए अगर जल्दी कुछ न किया तो ये अपने घोंसले में ले जाकर हमें खा जाएगा। महाराज इस वक्त तो मेरे हाथ में ये दो मुही लकड़ी है जिसे मैं इसके सिर पर दे मारता हूँ। तड़ाक! आ! आहा बाकेलाल कुछ दिनों पूर्व मैंने एक जंगली भैंसा मारकर खाया था। उसके गले की हड्डी मेरे गले में आज तक भी फंसी हुई थी जिससे मुझे भोजन निकलने में पीड़ा होती थी। किंतु तुम्हारे कारण वह हड्डी मेरे गले से सरक गई है इसलिए मैं तुम दोनों को छोड़ रहा हूँ। जाओ ऐश करो। तुस्सी तुस्सी भी की याद करोगे कि पाला फन्ने कहाँ से पड़ा था? मेरे प्यारे बाकीलाल आखिर एक बार फिर हमारे प्राण प्राण तुम्हारे कारण ही बचे। हे भगवान उठा ले पड़ोसियों को। और इसी पल खिल गए विक्रम सिंह के नेत्र। बाकेलाल क्या हुआ महाराज? बाकेलाल वो देखो विशालगढ़ हम विशालगढ़ पहुँच गए। सारा विशालगढ़ हमारे स्वागत को यहाँ उपस्थित है। महाराज ये तो कमाल हो गया किंतु अगर विशालगढ़ में ही लाकर छोड़ना था तो फिर फन्ने खान ने आपको क्यों छोड़ा? तभी जय जयकार के जोरदार उद्घोषों के बीच आती दिखाई दी रानी कुरूपलता और स्वर्णलता। आया रे मेरा मुच्छड़ राजा आया रे। रानी स्वर्णलता तुम्हारी याद में हम आज तक आँसू बहा रहे थे। जी हाँ महारानी जी न जाने कितने जलीय जीव आंसुओं के इस बाढ़ में मरकर भूत बन गए होंगे। देखा बाबूलाल मैंने कहा था ना कि मेरी दाई मूछ का फड़कना शुभ लक्षण है। किंतु महाराज अगर मैं ये मूछें ही उखाड़ दूँ तो? ई बाकेलाल ये तुम क्या कर रहे हो? अ, जागो। बाकेलाल अ मेरी मुँह छोड़ दो बाकेलाल नींद से जागो ई। नहीं अब मैं इसे उखाड़ कर ही दम लूँगा। और तभी विक्रम सिंह की मूछों में आ गया विकार और वो हो गई गायब। ओ मेरी मूछें। आए। ओ तो मैं क्या सपना देख रहा था? बाकेलाल तुमने मेरी मूछें नोची और वो हो गई गायब। क्षमा चाहता हूँ महाराज किंतु सपने में तो मैं घोड़े की पूंछ खींच रहा था। पता नहीं आपकी मूछ बीच में कहाँ से आ गई।
मुचमंडा भाई मुचमंडा ही, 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 ही। बांकेलाल अपने सपने के विषय में विक्रम को झूठ सच बताता चला गया। यह सुनते ही क्या सच बांकेलाल? ओ प्रकाश तुम्हारा ये सपना सत्य साबित हो जाता। तभी अरे बांकेलाल वो देखो सोने का हिरण। ओ ये तो सचमुच सोने का हिरण है। जल्दी करो बांकेलाल इसे पकड़कर किसी नगर के राजा को भेंट में देंगे। वह ये भेंट पाकर हमसे बहुत कुछ प्रसन्न होगा। लेकिन इससे पूर्व कि वे आगे बढ़ पाते। अरे और कमबख्त को ये धूप इतनी पसंद है कि हर बार मज़बूत से मज़बूत कैसे भी निकलकर धूप चरने यहाँ आ गया पकड़ में पहुँच जाता है। उफ, ये राक्षस तो इसे मारकर खा जाएँगे। किंतु महाराज, अगर हम इनके सामने पड़ जाए तो ये डाकू हमें भी ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। उन डाकुओं के वहाँ से जाते ही, चलिए महाराज, जल्दी कीजिए, यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं दिखता। फिर शीघ्र ही वे एक नगर में आ पहुँचे। बांकेलाल, अगर ये सुनहरी हिरण हमारे हाथ लग जाता तो उसकी भेंट यहाँ के राजा को देकर हम राज मेहमान बन सकते थे। महाराज, विशालगढ़ पहुँचने से पूर्व हमारे भाग्य में राज मेहमान बनने का सौभाग्य शायद नहीं लिखा है। उधर वन में डाकू सरदार भयंकर सिंह की जय हो। रामबा सांबा, इस बार सोनल की पहरेदारी पर हमारा कौन आदमी नियुक्त था? डाकू सरदार भयंकर सिंह, सोनल की पहरेदारी इस बार दैत्या की थी। मुझे क्षमा कर दो डाकू दादा, मैं पूरी मुस्तैदी के साथ पहरेदारी कर रहा था, मगर पता नहीं सोनल कैसे निकल भागा मेरी निगाह बचाकर। हा हा हा, अरे ओ सांभा, यहाँ का राजा हम पर कितना इनाम रखे है रे। सरदार, पूरी पाँच खोटी स्वर्ण मुद्राएँ। सुन लिया, और ये पाँच मुद्राएँ इसलिए क्योंकि पचास पचास कोस दूर के लोग जानते हैं कि हमें मारना इतना सरल नहीं, क्योंकि हमारी और हमारे कई साथियों की जानें बंद है सोनल में। और सोनल तेरी कैद से निकल भागा, मूर्ख, तुझे सजा मिलेगी, बरोबर मिलेगी। डाकू भयंकर सिंह के हाथ में आ गया वह अति विचित्र शस्त्रास्त्र। कितनी गोलियाँ हैं इसमें? हम पूछते हैं कितनी गोलियाँ इसमें? सरदार, छह छह गोलियाँ इसमें। आदमी एक और गोलियाँ छह। बहुत बदनामी है ये भयंकर सिंह की। तेरा क्या होगा रे दैत्या? सरदार, मैं आपके दल में नया भर्ती हूँ, मैंने आपका नमक नहीं खाया। तो क्या हुआ? अब गोली खा। आई! अरे ओ सांभा, आज हम लूटने चलेंगे शक्ति नगर को। हा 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 हा। शक्ति नगर जहाँ का बच्चा बच्चा उदास था। कारण? सुनो भैया, यहाँ प्रत्येक व्यक्ति चुप चुप और उदास उदास क्यों दिखाई पड़ रहा है? तुम दोनों शायद नए आए हो। दरअसल हमारे राजा की बंदर काट, राजा को बंदर काट रोग हो गया, जिसकी दवा है SUNHARI MRIG की कस्तूरी। SUNHARI MRIG की कस्तूरी? उफ। हाँ, SUNHARI MRIG की खोज में जाने वाले प्रत्येक व्यक्ति को दो हज़ार स्वर्ण मुद्रा खर्च के लिए दी जाती है, लेकिन SUNHARI MRIG लाने आज तक जो भी पंगा घाटी गया वह वापस नहीं लौटा। लगता है हमारे महाराज कभी ठीक नहीं हो पाएँगे।
वो तो ठीक है, पर तुम ये क्या कर रहे हो? नगर में प्रत्येक व्यक्ति राजा के रोग को लेकर दुखी है। अगर हम ये बर्तन अपने साथ ना रखें तो नगर दुखी लोगों के आंसुओं की बाढ़ में डूब जाएगा। कहकर वह व्यक्ति आगे बढ़ गया। बांकेलाल, अगर वह सुनहरी मृग हमारे हाथ लग जाता तो हम राजा का रोग दूर कर सकते थे। वाह, सुनहरी मृग की तलाश में, तलाश के बहाने यहाँ के राजा से दो हज़ार स्वर्ण मुद्राएँ ठगी जा सकती हैं। शैतानी कुलबुलाने लगी उसके मस्तिष्क में। मनी मन अपनी योजना का ताना बाना बनते हुए बांकेलाल जल्दी से बोला, महाराज, आप फ़िक्र ना करें, मैं वह SUNHARI MRIG ढूंढ कर लाऊँगा। ओह, क्या सच बांकेलाल, हम भी यही सोच रहे थे कि तुम्हें SUNHARI MRIG लाने को कहें, तब तो हमें शीघ्र ही राजा से मिलना चाहिए। शीघ्र ही। जाओ, महाराज इस कक्ष में है, ईश्वर तुम्हारी रक्षा करे। मेरी बाई आँख क्यों फड़क रही है बांकेलाल? गुर, जब भी मुझे कोई लोग ना होता तो इस कमबख्त की कोई ना कोई आँख फड़कने लगती है। बाई आँख का फड़कना तो शुभ होता है महाराज। बांकेलाल, भीतर तो कोई दिखाई नहीं पड़ रहा। मैं उधर पलंग के नीचे देखता हूँ महाराज। ऐ और तभी ऐ बांकेलाल बचाओ। इससे पहले कि विक्रम सिंह संभल पाते, खच आ! ओ, इसने तो महाराज को काट खाया, अब ये नहीं बचेगा। और अगले ही पल उफ, महाराज भी बंदरों जैसी हरकतें हरकतें करने लगे। वे भी उसी रोग का शिकार हो गए। विक्रम सिंह और राजा शक्ति सिंह झपटे बांकेलाल पर। मेरे दांतों में मच रही है भयानक खुजा। ही ही ही। बांकेलाल, ये हमें क्या हो रहा है? हम किसी को काटने की इच्छा हो रही है। नहीं सैनिक, बचाओ सैनिक। बांकेलाल ने अपने ऊपर झपट पड़े शक्ति सिंह और विक्रम सिंह को तकिए से पीछे धकेल दिया। वे दोनों ज़मीन पर जा गिरे। अगले ही पल बांकेलाल ने राजा शक्ति के भोज में से बची रोटियाँ उठा ली। ले बंदर रोटी ले, ये रोटियाँ इनके दांतों की खुचा मिटा देंगी। रोटी पर अधिकार करने के लिए दोनों राजा आपस में बुरी तरह भिड़ गए। ये रोटी मेरी है। नहीं, ये मेरी मेरी माँ मोटी है, इसलिए रोटी भी मेरी है। और बांकेलाल भागा जान बचाकर, भागो, यही मौका है। बाहर निकलकर दरवाज़ा बांकेलाल ने बंद कर दिया। और जैसे ही वह उस कक्ष के आगे से गुजरा, अरे कमबख्त, सुनहरे मृग की कस्तूरी महाराज को नहीं, हमें चाहिए। सेनापति जी वो दोनों तुरंत महाराज से मिलने की जिद कर रहे थे और बार बार बंदर काट रोग की औषधि कस्तूरी लाने की बात कर रहे थे। मूर्ख सैनिक, उस कस्तूरी में बंदर काट रोग की औषधि नहीं बल्कि विष भरा है, जिसे महाराज को खिलाकर हम यहाँ का राजा बनने और तुम्हें नगर का कोतवाल बनाने का सपना देख रहे हैं। क्षमा करें सेनापति जी, भूल हो गई। जाओ जल्दी करो, उन दोनों बकरों को जल्दी से महाराज के कक्ष से सुरक्षित निकाल कर यहाँ लाओ। अगर उन्हें उन्हें महाराज ने काट खाया तो फिर कौन लाएगा पंगा घाटी से सुनहरे मृग की कस्तूरी? ओह, मैं अभी जाता हूँ सेनापति जी। ओह, तो ये षड्यंत्र चल रहा है यहाँ।
बांकेलाल को पहले ही अपने स्थान से, बांकेलाल तो पहले ही अपने स्थान से हटकर वहाँ पहुँच चुका था। ओ बांकेलाल, तुम्हारा साथी कहाँ है? वह बंदर काट रोग का शिकार हो गया, उसे बंदर ने काट खाया। बांकेलाल, हमारे महाराज का नाम इज़्ज़त से लो। बेटे सेनापति, वो तो मुझे पता है कि तू महाराज की कितनी इज़्ज़त करता है, लेकिन तेरा पाला इस बार किसी अहरे गहरे नत्थु खैरे से नहीं, बल्कि बांकेलाल से पड़ा है। वो चाल चलूँगा कि शक्तिनगर का अगला राजा होगा केवल बांकेलाल। बांकेलाल, क्या तुम SUNHARI MRIG की तलाश में जाना चाहते हो? अब तो तुम्हारा साथी भी बंदर काट का रोग शिकार हो चुका है। तुम्हें अवश्य वहाँ जाकर SUNHARI MRIG लगाना चाहिए। और बाकी चल पड़ा SUNHARI MRIG की कस्तूरी लाने पंगा घाटी की ओर। एक बार SUNHARI MRIG मेरे हाथ लग जाए, उसके बाद दोनों राजाओं की छुट्टी। विष देने का आरोप मैं लगवा दूँगा सेनापति पर, और तब राज सिंहासन होगा बांकेलाल के हाथ में, क्योंकि राजा का कोई उत्तराधिकारी तो है नहीं। प्रजा जिसे चाहेगी उसे ही बैठाएगी राज सिंहासन पर। बेटे सेनापति, अब तू तैयारी कर राजा बनने की। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बांकेलाल सीरीज़ की कॉमिक बांकेलाल और SUNHARI MRIG के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।